जब दो बड़े नेता एक ही जाती से हों तो आप सोच सकते हैं कि उनके रिष्टे कितने मधुर होंगे क्योंकि राजनीती में कोई भी भायचारा नहीं चलता यहाँ सिर्फ और सिर्फ राजनीती ही चलती है राजिस्तान की सियासत में गुर्जर समाच की दो बड़े नेता कर्नल किरोडी सिंग बैसला और पूरवे डिप्टे सियें सचिन पाइलेट के रिष्टे भी खटे मीठे रहे हैं लेकिन दोनों के बीट रिष्टों में कभी तल्की नहीं आई कैसे थे इनके रिष्टे बताएंगे इस वीडियो में लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर दीजे ताकि आगे आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके नमस्कार मैं हूँ चेतना शर्मा आपके साथ राधिस्थान की सियासत में गोर्जर समाज के दो बड़े नेता करणल किरोडी सिंग बैसला और पूरविट जिप्टी सियेम सचन पाइलेट के रिष्टे खटे मीठे रहे हैं लेकिन रिष्टों में कभी तलखी नहीं आई वैचारिक दृष्टी से दोनों नेताओं के बीच मदभेट जरूर रहें लेकिन मन भेद कभी नहीं हुए गोर्जर आरक्षन आंदुलन के दोरान सचन पाइलेट ने ना केवल दूरी बनाई बलकि बयान देने से भी परहेस कर लिया यही बाद करणल किरोडी सिंग बैसला को अखरती रही कुछ अक्सरों को छोड़ दिया जाए तो दोनों नेता एक जाजम पर कभी नहीं बैठे कॉंग्रिस के वैचारिक मदभेट से तर दोनों नेता एक दूसरे का बेहत सम्मान करते थे बैसला जब अस्पतार में भरती थे सचन पाइलेट उनसे मिलने भी गए थे गोर्जर आरशन आंदुलन के अगवा कर्णल किरोडी सिंग बैसला का राजधानी जैपूर में निधन हो गया था विरांसबा चनाओ 2018 के डौरान सचन पाइलेट ने दोसा जिले की महुआ विरांसबा शित्र से कॉंग्रिस पृत्याशी अजै बहरा के पक्ष में जन सबा को संबोरित करते हुए आरोप लगाए थे कि मुझे हराने के लिए दोनो किरोडी यानि किरोडी लाल मीना और कर्णल किरोडी सिंग बैसला एक हो गए हैं प्रदेश कॉंग्रिस अध्यक्ष होने के नाते गुर्जर और मीना समाज के लोगों से मेरी अपील है कि कॉंग्रिस पृत्याशी को वोट दे महुआ विरांसबा से भाजपा सांसद किरोडी लाल मीना के भतीजे को भाजपा ने टिकेट दिया था जबकि कॉंग्रिस ने अजे बोहरा को टिकेट दिया था और चुनाओ में निर्दली प्रत्याशी उंग प्रकाश हुडला ने जीत दर्ज की थी कॉंग्रिस प्रत्याशी आजे बोहरा चौथे इस्थान पर रहे थे जबकि किरोडी लाल के भतीजे राजिंद्र मीना दूसरे इस्थान पर रहे करनल किरोडी सिंग बैसला ने विरांसबा चुनाओ में भाजपा के लिए प्रचार नहीं किया लेकिन गोजर समाच से भाजपा को वोट दिने की अपील जरूर की थी उलेकनी है कि करनल किरोडी सिंग बैसला टॉक सवाई मादुपूर लोगसभा सीट से कॉंग्रिस प्रत्याशी नमो नाराण मीना से 377 वोटों से चुनाव हार गए थे और विधान सभा चुनाव 2018 के दौरान सचिन पाइलेट प्रदेश कॉंग्रिस के अध्यक्ष थे दोनों किरोडी यानि कि करनल किरोडी सिंग बैसला और किरोडी लाल मीना भाजपा में थे हाला कि विधानसभा चुनाव के बाद कर्णल किरोडी सिंग बैसला ने भाजपा से दूरी बना ली थी लेकिन 2019 के कर्णल किरोडी सिंग बैसला एक बार फिर से भाजपा में शामिल हो गए लोगसभा चुनाव के दोरां नई दिल्ली में ततकालिन केंद्रे मंत्री प्रकाश जावडेकर ने करनल किरोडे सिंग बैसला और उनके पुत्र विज़े सिंग बैसला को भाच्वा में शामिल करवाया था राजिस्तान के पूर्वजिप्टी सीएम सचिन पारिट ने भी करनल किरोडे सिंग बैसला के निधन पर गहरा दुख जताया था और हुने ट्वीट करके लिखा था कि करनल किरोडे सिंग बैसला जी के निधन का दुखत समाचार सुनकर मेरा मन व्यथित हो गया है इस कटिन समय में मेरी गहरी समवेदनाय शोका कुल परिजनों के साथ है एश्वर दिवंगत आत्मा को अपने श्री चर्णों में इस्थान दे और परिजनों को ये आगात सहने की शक्ति प्रदान करें तो ये थी हमारी खास रिपोर्ट कैसे लगे आपको कमेंट करके जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में साथ ही ऐसे ही और रिपोर्ट के लिए देखना न भूलेगा राजिस्थान समवाद नमस्कार प्रूलेगा